देखिएगा दोस्तों, अभी इस फ़ोन के अंदर मैसेज आएगा, लेकिन वही मैसेज यहाँ पे भी आ गया। देख रहे हैं ना, इस फ़ोन के अंदर मैसेज आया, लेकिन वही मैसेज यहाँ पे कैसे? अगर ये बंदा यहाँ से कुछ मैसेज इसको रिप्लाई करेगा तो इसको भी पता चल जाएगा। ओ तरीके, ये क्या हो रहा है
ये सब क्या देखना पड़ रहा है?
दोस्तों? आज मैं आप सभी को इस वीडियो के अंदर आपके WhatsApp के अंदर एक ऐसा सेटिंग बताने वाला हूं जिस सेटिंग को अगर आप बंद नहीं करोगे तो आप सभी का WhatsApp कंट्रोल हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
और अगर आप सभी ये जानना चाहते हो कि कहीं मेरा WhatsApp कंट्रोल तो नहीं है, अगर आप ये सब जानना चाहते हो दोस्तों तो बिना किसी देरी के यार इस वीडियो को एक लाइक कर दो यार, क्योंकि आप सभी के लिए हम इतने मेहनत करते हैं, इतने सारे तरीके से आप सभी को हम ट्रिक्स बताते हैं जिससे आप हरदम एनी टाइम सेफ और सिक्योर रह सको। दोस्तों पिछली बार तो आप पिक्सल फोर ए का चैट देख रहे थे, अभी राजा राम का चैट जो आ रहा है वो भी ये पढ़ पा रहा है। अगर चाहे तो यहाँ से ये मैसेजेस को रिप्लाई भी कर सकता है और चाहे तो यहाँ से इन मैसेजेस को डिलीट भी कर सकता है। देखिएगा यहाँ से मैसेज तुरंत गायब हो जाएगा, डिलीट फॉर मी गायब। दोस्तों अगर आप सभी एकदम सेफ और सिक्योर रहना चाहते हो तो बिना किसी देरी के आप इस वीडियो को लाइक कर दो। और WhatsApp के अंदर दोस्तों एक ऐसा अपडेट आ चुका है जिससे कोई भी आपके मैसेजेस को पढ़ सकता है, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इन सभी चीज़ों से बच सकते हैं। अगर आपके फ़ोन के अंदर डेटा बंद हो या चालू हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये देखिए, मैं अपने फ़ोन के अंदर मोबाइल डेटा बंद कर दिया, बंद कर दिया। अब यहाँ पे मैं WhatsApp को ऑन कर देता हूँ। ये देखिए, अब यहाँ पे अगर मैं मैसेज भेजूंगा ना तो देखिएगा कहाँ पे मैसेज पहुँचेगा। देखिएगा दोस्तों, अभी ऊपर वाले चैट में एक भी मैसेज नहीं है, लेकिन यहाँ पे मैसेज पहुँच रहा है। देख रहे हैं ना कहाँ पे पहुँच रहा है, टाइपिंग कहाँ पे शो हो रहा है। आपके गैर हाजिरी में आपके प्राइवेट मैसेज कोई पढ़ लेगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो ये सब हो रहा है दोस्तों, आपके WhatsApp के अंदर एक नया फीचर आया है जिसकी वजह से आपका मोबाइल डेटा ऑन हो ऑफ हो कुछ फर्क नहीं पड़ता है। सिर्फ आपकी WhatsApp के अंदर एक सेटिंग कर लेगा कोई भी और आपके मैसेजेस पढ़ सकता है। आज मैं आप सभी को सेफ्टी के लिए ये वीडियो बना रहा हूं और इस वीडियो का बनाने का कोई और मोटिव नहीं है दोस्तों। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एक शेयर कीजिएगा उनके लिए जिनको आप चाहते हैं कि वो हमेशा सेफ रहें। दोस्तों अब हम मेन पॉइंट पे आते हैं कि इस चीज़ से कैसे बचेंगे। देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको अपने WhatsApp के अंदर तीन डॉट पे जाना है। तीन डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे आप सभी को एक लिंकेड डिवाइस का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ और नहीं करना है, सिर्फ आपको एक नया ऑप्शन दिखेगा मल्टी डिवाइस बीटा। अभी इसको छेड़छाड़ नहीं करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। इस ऑप्शन को आपको छूना भी नहीं है, यहाँ पे क्लिक करना है झट से एकदम। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा लीव बीटा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और अब यहाँ पे जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे और यहाँ से देखिएगा झट से आपका पूरा का पूरा चैटिंग गायब, आप एकदम लॉग आउट हो जाओगे जहां पे भी आप लॉग इन हुए होंगे, एकदम क्लीन एंड क्लियर, आप एकदम सेफ और सिक्योर हो चुके हो। अब पहले नहीं थे लेकिन अब हो चुके हो। तो इन चीज़ों से हम आप सभी को बचाते रहते हैं दोस्तों, हमेशा आप सभी को अप टू डेट करते रहते हैं, लेकिन आप हैं कि इस वीडियो को एक लाइक नहीं करते हो। लाइक कर देना यार, अभी तक नहीं किए होंगे। चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेना और घंटी पे क्लिक करके ऑन कर लेना, ताकि आगे जब मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो आपको झट से नोटिफिकेशन मिल जाए और आपको फट से पता भी चल जाए। तो मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपको अपना ख्याल रखना है। Take care till then and good bye.